नमस्कार साथियों, मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने channel wifi study with Nandini में, जिसमें हम लेकर आए हैं आज आपके लिए वीकली करंट अफेयर की क्लास। ये मेरे द्वारा प्रस्तुत किया गया फ़र्स्ट पार्ट है, यानी वीकली करंट अफेयर की क्लास को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया गया है और ये मेरे द्वारा प्रस्तुत किया गया पहला वीडियो है या पहली क्लास है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि देश विदेश में कौन सी घटनाएँ हुई हैं और क्या चल रहा है। तो पहला क्वेश्चन है, केरल राज्य में पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव आयोजित किया गया। कहाँ पर? केरल राज्य में। हम्म। केरल राज्य में पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव आयोजित किया गया। और मैं आपको बता दूँ कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव है, ये 10 दिवसीय है, यानी 10 दिन के लिए स्टार्ट किया गया है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन है। आप इनका नाम याद कर लीजिए, इनका नाम कई बार आता है। और केरल की जो, केरल की जो राजधानी है वो क्या है? तिरुवनंतपुरम है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य मुक्त व्यापार का समझौता हो गया है और, और इस समझौते होने के बाद में ऑफिशियली इसको लागू भी कर दिया गया है। पहले ऑस्ट्रेलिया की कैबिनेट ने मंजूरी दी भारत के साथ में और जो मुक्त व्यापार के लिए, और इसके बाद जो भारत की कैबिनेट है शीतकालीन सत्र सत्र में उसने भी मंजूरी दे दी है। भारत के राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी हैं। तो उन्होंने क्या किया कि तेलंगाना में, तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद है। तो तेलंगाना में उन्होंने भद्राचलम मंदिरों के समूह में तीर्थयात्री सुविधाओं के विकास की परियोजना के लिए आधारशिला रखा है। किसने रखा? भारत की राष्ट्रपति ने रखा। ठीक है, अब देखो क्या है कि यहाँ पे ये भद्राचलम मंदिरों का जो समूह है वहाँ पर तीर्थ यात्रा की सुविधाओं का विकास करने के लिए ये आधारशिला रखी गई है हमारे राष्ट्रपति महोदया के द्वारा। अब आईसीसी इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड से के लिए किसे नामित किया गया? तो एक है क्रिकेटर हमारे यहाँ जो बल्लेबाज है, स्पेशली अर्शदीप सिंह, और महिला वर्ग में है यास्तिका भाटिया जो बल्लेबाज है, और सॉरी ये अर्शदीप सिंह गेंदबाज है और यास्तिका भाटिया बल्लेबाज हैं, और साथ में रेणुका सिंह, इनको जो है नामित किया गया है आईसीसी इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड के लिए। इसके बाद आईआईटी मद्रास को Wharton QS reimagine education award 2022 से आ, से नवाजा गया। और किसे नवाजा गया? आईआईटी मद्रास को। और मैं आपको बता दूँ कि जो आ, ये जो अवार्ड है ये एक तरीके से एजुकेशन के फील्ड में ऑस्कर कहा जाता है इस अवार्ड को। तो जो बहुत सारा कॉन्ग्रेचुलेशन होगा आईआईटी मद्रास के लिए।
हाल ही में बांग्लादेश में पहली मेट्रो सेवा प्रारंभ की गई है और ये किसने किसने स्टार्ट करी, यहाँ पर उसका उद्घाटन किसने किसने करा? तो बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री है शेख हसीना जी ने, उन्होंने करा। और इसकी जो फंडिंग करी है वो किसने करी है? जापान ने करी है। उत्तराखंड राज्य के टिहरी में, जो उत्तराखंड का जो राज्य है उसका जो जिला है टिहरी, वहाँ पर क्या किया गया है? देखो वहाँ पर कियाकिंग कैनोइंग अकादमी की स्थापना की गई है और ये एक ऐसी एकेडमी है जिसमें विश्व स्तरीय सुविधाएँ दी जाएँगी। ये एक तरीके का ट्रेनिंग सेंटर है और ये विश्व स्तरीय सुविधाएँ प्रदान करेगा। हमारे जो ऊर्जा मंत्री हैं, नवीन और नवीकरणीय जो ऊर्जा मंत्री हैं आर के सिंह, उस समय मौजूद थे और जो वहां के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उनकी मौजूदगी में इस तरीके की घोषणा की गई है। जो आदिवासी मंत्रालय है और आदिवासी मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो अर्जुन मुंडा जी हैं और इन्होंने एक फ्यूचर इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग प्रोग्राम को की साझेदारी करी है किस किस, किस कंपनी के साथ में? तो अमेजन जो कंपनी है उसके साथ में इन्होंने साझेदारी करी है, यानी एक तरीके से टाई अप करा है। महिमा स्वामी को इम्यूनोलॉजी में यूरोप की शीर्ष प्रतिभाओं में में सम्मानित किया गया है। महिमा स्वामी कौन है? बेंगलुरु की रहने वाली है ये। ये स्कॉटलैंड में पढ़ रही थी और इन्होंने डॉक्टरी के फील्ड में बहुत सारा रिसर्च किया है। तो यूरोप के जो उभरते हुए डॉक्टर्स हैं, जो काम एक्सपर्ट्स हैं, जो काम कर रहे हैं, उन सितारों में इनका नाम है, है ना, तो इसलिए इनको सम्मानित किया गया है। हाल ही में लोकायुक्त विधेयक, ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला देश का पहला राज्य महाराष्ट्र बन गया है। यानी जो लोक बिल पाल, पास करने वाला, जिसमें कि मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद भी भ्रष्टाचार, जो भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल के दायरे में आ जाएँगे। तो ये ये स्टार्ट करने वाला, ये पारित करने वाला कौन सा राज्य है? तो वो महाराष्ट्र बन गया है। महाराष्ट्र का के जो राष्ट्रपति हैं वो भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। इसकी राजधानी मुंबई और महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? एकनाथ शिंदे। ओडिशा राज्य में दो वर्ष बाद धनु यात्रा प्रारंभ हुई है, यानी दो वर्ष बाद हुआ है। कोविड की वजह से इसको बंद कर दिया गया था, इसलिए दो वर्ष बाद स्टार्ट किया गया है। ये कहा जाता है कि 1948 में श्रमिकों के द्वारा ये स्टार्ट करा जाता है एक तरीके से त्योहार मनाने के लिए। केंद्रीय औद्योगिक इलेक्ट्रॉनिक सूचना मंत्री कौन है? श्री अश्विनी वैष्णव। इन्होंने क्या किया है? इन्होंने स्टे सेफ ऑनलाइन अभियान प्रारंभ किया है। स्टे सेफ ऑनलाइन अभियान प्रारंभ किया है और इस कार्यक्रम में क्या किया जाएगा? इसमें साइबर सुरक्षा के ऊपर ध्यान दिया जाएगा और स्टार्टअप्स की जो एबिलिटी है उसको इन्हेंस करने का, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करी जाएगी।
असम राज्य के बक्सा ज़िले में भारत सरकार की महारत्न कंपनी आरईसी लिमिटेड द्वारा बिजली उत्सव मनाया गया। तो क्वेश्चन क्या आया? क्वेश्चन ये आया कि बिजली उत्सव कहाँ मनाया गया? तो असम राज्य के बक्सा ज़िले में मनाया गया। भारत सरकार की कौन सी कंपनी मना रही है? तो भारत सरकार की महारत्न कंपनी है आरईसी लिमिटेड, उसके द्वारा मनाया गया है। आईओसीएल मिलकर, आईओसीएल ने उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्यों के साथ मिलकर क्या काम स्टार्ट किया है? टीबी उन्मूलन के लिए एक परियोजना, एक काम स्टार्ट करा है, जिससे कि टीबी के जो मरीज़ हैं, उनकी जो संख्या है वो 80 प्रतिशत तक कम हो जाए, है ना, और टीबी जल्द से जल्द हमारे देश से खत्म हो जाए। तो ये कौन से स्टेट हैं? उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। और ये कौन सी संस्था कर रही है? आईओसीएल। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा मेडिकल कॉलेज में ई सुश्रुत अस्पताल प्रबंधन का उद्घाटन किया गया। सबसे पहले जो उत्तर प्रदेश के कुछ ऐसे ज़िले हैं जहाँ के पाँच या छह ज़िले हैं जहाँ के मेडिकल कॉलेज में इसको स्टार्ट कर दिया गया है, प्रारंभ कर दिया गया है, और वो ज़िले हैं गोरखपुर, कानपुर, प्रयागराज, झांसी, मेरठ। अब जब ये परियोजना या ये जो सफल हो जाएगा तो इसके बाद में जो और भी स्टेट हैं उत्तर प्रदेश के, और भी जो सॉरी उत्तर प्रदेश के और भी जो डिस्ट्रिक्ट हैं उसको भी इस कार्यक्रम से जोड़ दिया जाएगा। तो ये जो मेडिकल कॉलेज है, ये इस इस परियोजना में क्या किया जाएगा? तो इसमें कोशिश की जाएगी कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन काम हो और पेपर का कम से कम इस्तेमाल किया जाए। तो इस विधि पर ये चल रहा है। आईसीसी बेंगलुरु को विज्ञान पर जी ट्वेंटी कार्य समूह का सचिवालय बनाया गया। देखो, हम सबको पता है कि जो हमारा देश है जी ट्वेंटी के लिए चुना गया है पूरे एक साल के लिए। जी ट्वेंटी में जो भी उनके सदस्य होते हैं उनके अलग अलग डिपार्टमेंट, यानी जो डी ट्वेंटी अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग फील्ड्स में काम करता है, तो उसका जो एक पार्ट है साइंस वाला जो पार्ट है, उसके लिए जो सचिवालय चूज किया गया है, जो सेंटर बनाया गया है, वो आईआईएससी बेंगलुरु को बनाया गया है। पहला के आर, देखो के आर गौरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार, ये पहला के आर गौरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार है जो गौरी अम्मा फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है। और ये जो पुरस्कार है वो अभी किसे दिया गया है? वो क्यूबा की सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो विकलांग बच्चों के लिए काम करती हैं, जो बच्चे घरेलू हिंसा या घरेलू शोषण से पीड़ित होते हैं उन बच्चों के लिए काम करती हैं, उनको दिया गया। और उनका क्या नाम है? उनका नाम है एलिडा गुएरा। और ये किसके आ, किसके द्वारा दिया गया? केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन द्वारा दिया गया।
अब इजराइल की में छठवीं बार चुनाव हुआ और छठवीं बार भी जो यहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं, वो बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। और इजराइल के बारे में बता दें कि इजराइल दुनिया का पहला यहूदी देश है, ठीक है? एकमात्र यहूदी देश, जो प्रॉपर यहूदी देश है, वो कौन है? इजराइल है। जब जब जेरूसलम को अलग किया गया, यानी जेरूसलम के दो पार्ट डिवाइड किए गए सेकंड जो वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद में तो जो अरबी क्षेत्र है उसको कहा गया कि फिलिस्तीन है, यानी जो अरब भाग है उसको फिलिस्तीन कह दिया गया और जो यहूदी वाला पार्ट था उसको इजराइल कहा गया। हाल ही में भारत की सहायता से निर्मित मंगदेक्षु जल विद्युत परियोजना, मंगदेक्षु जल विद्युत परियोजना भूटान देश की की ड्रुक ग्रीन पावर कॉरपोरेशन को सौंपी गई। सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि ये जो भूटान की जो नदी है मंगदेक्षु, उस पर बनाई गई है और भारत इसमें भूटान की सहायता कर रहा है। और अब जो ये परियोजना है वो किसको सौंपी गई है, तो ये सौंपी गई है ड्रुक ग्रीन पावर कॉरपोरेशन को। और जो है भूटान के साथ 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 में प्रधानमंत्री मोदी ने इसका जो है उद्घाटन किया और ये चौथी परियोजना है भूटान की और भारत की साथ में मिलकर ये चौथी परियोजना जल विद्युत परियोजना है, जिसको इन्होंने साथ में मिलकर कंप्लीट करा है या पूरा करा है। भारतीय सेना ने गुजरात राज्य में पहली बार three printed housing dwelling unit का उद्घाटन किया। ये किस तरीके का है, ये देखो, एक थ्री प्रिंटेड हाउसिंग का निर्माण किया गया जो स्पेशली आपदा विरोधी, जोन थ्री भूकंप क्षेत्रों, नियमों और ग्रीन बिल्डिंग मानकों का पालन करेगी। हाल ही में गृह मंत्री गृह मंत्री हमारे अमित शाह जी हैं और साथ में ये सहकारिता मंत्री भी हैं। इन्होंने नई दिल्ली में केंद्र शासित प्रदेशों के जो उपराज्यपाल हैं या उनके जो प्रशासक हैं उनकी अध्यक्षता करी थी, उनका सम्मेलन करा था और उनकी अध्यक्षता करी थी। और फोकस किन बातों पर रखा गया, तो फोकस आर्थिक विकास, पर्यटन जो जो एबिलिटी है उसको इनहेंस करने के लिए और जो भी इम्पोर्टेंट जो प्लानिंग चल रही है, योजनाएँ चल रही हैं, उसका क्रियान्वयन किस तरीके से चल रहा है, इसके ऊपर बात की जा रही है। भारत ने नेपाल विद्युत प्राधिकरण को दो और जल विद्युत परियोजनाओं के अतिरिक्त 40 मेगावाट बिजली निर्यात करने की अनुमति दे दी है। यानी पहले से ही दो दिया था, उसके बाद में अभी जो है 40 मेगावाट बिजली निर्यात करने की भी अनुमति दे दी है। किसने? भारत ने। 30 दिसंबर को विक्रम साराभाई की इक्यानवी पुण्यतिथि मनाई गई। कब? 30 दिसंबर को विक्रम साराभाई की इक्यानवी पुण्यतिथि मनाई गई। विक्रम साराभाई वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इसरो की स्थापना करी थी और इसरो वो संस्थान है जो साइंस के फील्ड में या वैज्ञानिक उन्नति के लिए भारत के लिए बहुत सारा काम करता है।
कोयला मंत्रालय कोयला मंत्रालय कौन है? कोयला मंत्री कौन है? प्रहलाद जोशी जी हैं। अब इन्होंने क्या किया? इन्होंने खान पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए आठ इको पार्क का निर्माण करने की बात कही है। इन्होंने कहा कि आठ इको पार्क बनाए जाएँगे। इसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस है। कौन है? कमला हैरिस। इन्होंने अपना राष्ट्रीय अंतरिक्ष परिषद सलाहकार के रूप में राजीव बडयाल को नामित किया है। राजीव बडयाल कौन है? राजीव बडयाल वो हैं जो स्पेस एक्स में उपाध्यक्ष रह गए हैं, है ना? और इसके साथ में अमेजन के प्रोजेक्ट कुइपर के उपाध्यक्ष भी वो रह चुके हैं। ब्राज़ील के महान फुटबॉलर जिनके बारे में सब जानते होंगे, उनका हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? पेले। और उनकी जो उम्र थी वो क्या थी? बयासी वर्ष थी। और जो फीफा के द्वारा, फीफा ने जो इनको उपाधि दी थी, वो कहा, उस, क्या कहा था फीफा ने उनके लिए? द ग्रेटेस्ट की उपाधि दी थी इनको। अब देखो, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2021-22 रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2021-22 प्रदान किया गया संयुक्त रूप से किसे? सुदीप सेन को, सुदीप सेन को और शोभना कुमार को। सुदीप सेन को Pippa red books and media 2021 और शोभना कुमार को लाल नदी 2021 के लिए दिया गया। और इसमें, इस पुरस्कार में क्या दिया जाता है? इस पुरस्कार में दस हज़ार डॉलर और साथ में रविंद्रनाथ टैगोर की एक प्रतिमा प्रदान की जाती है। भारत सरकार ने सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त कर दिया है। यानी पहले ये ये जो है भारत सतर्कता आयुक्त थे, अब इन्हें कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त कर दिया गया है, यानी सीवीसी नियुक्त कर दिया गया है। ओडिशा राज्य मंत्रा राज्य मंत्रिमंडल ने कृषि में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, यानी कृषि में भी महिलाएँ सशक्त हों, उनका वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ें, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उड़ीसा के राज्य मंत्रिमंडल ने या उसकी वहाँ की कैबिनेट ने रुपीस three six seven point one nine crore को मंजूरी दी है। अपने आप में बहुत बड़ी धनराशि है ये। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 29 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का मोबाइल ऐप प्रहरी लॉन्च किया। तो देखिए सबसे पहले कि कहाँ पर कहाँ पर ये मीटिंग हुई थी? तो ये मीटिंग हुई थी नई दिल्ली में। सीमा सुरक्षा बल जिसे बीएसएफ कहते हैं, उसके लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम है प्रहरी, है ना। अब सीमा सुरक्षा बल या बीएसएफ कौन है? कहा जाता है कि ये रक्षा की पहली पंक्ति है, हमारे देश की रक्षा की पहली पंक्ति है। और स्पेशली ये जो आ, हमारा जो पाकिस्तान और बांग्लादेश का बॉर्डर है उस पर इनकी नियुक्ति की जाती है।
केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली ने दिल्ली की सरकार ने सौर नीति बनाई 2022। अभी सौर नीति में क्या कहा गया है? दिल्ली की सरकार ये चाहती है कि सौर ऊर्जा की मांग बढ़े, इसकी उत्पादन बढ़े और ज्यादा से ज्यादा लोग इसका प्रयोग करें। तो इसके लिए वो सब्सिडी कैसे दे सकती है, कैसे लोगों को प्रोत्साहित करती है, इसके लिए उन्होंने एक नीति बनाई है जिसको बोला गया है सौर नीति 2022। विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर है। कौन है? एस जयशंकर है। वो अभी आ, अभी हाल ही में साइप्रस की तीन दिवसीय यात्रा के लिए गए थे, जहाँ पर बात की गई सैन्य सहयोग, आप्रवास, गतिशीलता और इन सब के बारे में बात की गई है। ब्रिटिश इंडियन आर्मी का नया मेमोरियल स्कॉटलैंड में बनाया गया। देखो, ब्रिटिश इंडियन आर्मी, वो आर्मी जो पहली और दूसरे विश्व युद्ध में थे, वो सैनिक, उनके लिए, उनके याद में जो स्कॉटलैंड है उसमें बनाया जा रहा है मेमोरियल। हाँ, स्मृति मंधाना और सूर्य कुमार यादव को international cricket council ICC T twenty cricket of the year पुरस्कार के लिए नामित किया गया। अब ये कौन है? तो स्मृति मंधाना सलामी बल्लेबाज हैं और सूर्य कुमार यादव भी बल्लेबाज हैं। तो इन लोगों को नामित किया गया है किसके लिए? T twenty cricket of the year पुरस्कार के लिए। आरटीआई का जवाब देने में सबसे खराब जो स्टेट है वो कौन है? तमिलनाडु है। कौन है? तमिलनाडु है। अब देखो, विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप हुई थी जिसमें स्वर्ण पदक जीतने वाला कौन है? स्वर्ण पदक जीता है मैग्नस कार्लसन ने। किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। और भारतीय विश्व रैपिड शतरंज कोनेरू हम्पी ने भी 30 दिसंबर 2022 को कजाकिस्तान में एक एक विश्व चैंपियनशिप हुई थी, तो उसमें इन्होंने क्या जीता? रजत पदक जीता, यानी सिल्वर। तमिलनाडु सरकार, तमिलनाडु सरकार 28 दिसंबर को नीलगिरी तहर परियोजना की घोषणा करा इसने। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है जो रा, राजकीय पशु है उसके मूल आवास की सुरक्षा की जाए, उसकी संख्या को बढ़ाया जाए और जो अगर बचे हुए हैं तो उनको स्थिर भी किया जाए, उनको बचा के रखा जाए, उनको एनवायरनमेंट प्रदान किया जाए। तो इस तरीके के लिए उन्होंने एक परियोजना की घोषणा की करी है जिसका नाम है नीलगिरी तहर परियोजना। महाराष्ट्र राज्य सरकार ने चंद्र चंद्रशेखरन को आर्थिक सलाहकार परिषद के रूप में नियुक्त किया है। किसने? महाराष्ट्र राज्य सरकार ने। और इसकी घोषणा किसने करी थी? इसकी घोषणा उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने राज्य विधान परिषद में घोषणा करी थी इस बात की।
हाल ही में श्री सुंदर रमन राममूर्ति जी को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का बीएसई का एमडी और सीईओ बनाया गया। किसे? सुंदर रमन राममूर्ति जी को, बीएसई का सीईओ। उत्तर प्रदेश में लक्ष्मी सिंह है जिन्हें पुलिस कमिश्नर बनाया गया है, ठीक है ना? यानी प्रदेश की पहली महिला कमिश्नर बनी है कौन? उत्तर प्रदेश की पहली महिला कमिश्नर बनी है लक्ष्मी सिंह, है ना? और इनको अभी तैनात कहाँ किया गया है? इनको तैनात किया गया है गौतम बुद्ध नगर में। गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा कर्नाटक में मांड्या में मेगा डेयरी का उद्घाटन किया गया। देखो, कर्नाटक एक ऐसा स्टेट है जो सहकारिता के फ़ील्ड में बहुत अच्छा काम कर रहा है। यानी अगर हम कहें कि पूरे देश में सबसे अच्छा सहकारिता के फ़ील्ड में कौन काम कर रहा है तो वो कर्नाटक है। तो वहाँ पर एक डेयरी का, मेगा डेयरी का उद्घाटन किया जिसका नाम है मांड्या। और यह कर्नाटक की दूसरे, दूसरी सबसे बड़ी दुग्ध प्रसंस्करण इकाई है। श्री अजित कुमार सक्सेना, श्री अजित कुमार सक्सेना को मॉयल लिमिटेड के अध्यक्ष सह प्रबंध के रूप में नियुक्त किया गया है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन गडकरी। उन्होंने क्या किया? उन्होंने गोवा में 29 दिसंबर 2022 को गोवा में नए जुआरी पुल के पहले चरण का उद्घाटन किया। देखो, जुआरी पुल क्या है? गोवा के जुआरी नदी पर बनाया गया है, आठ लेन वाला है और भारत का दूसरा सबसे बड़ा पुल ये बनेगा। बनने के बाद में सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा पुल। और इसकी जो लंबाई है वो 640 मीटर लंबा है और इसका जो काम है वो तीन चरणों में पूरा होगा। तो पहले चरण का उद्घाटन कर दिया गया है उनतीस दिसंबर 2022 को। छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ के एक पुलिस अधीक्षक थे जिनका नाम था संतोष सिंह। इन्होंने एक नशा विरोधी अभियान चलाया था। तो उस नशा विरोधी अभियान को की पॉपुलैरिटी इस तरीके से हुई या वो इतना अच्छे तरीके से चला, काम इतना अच्छा हुआ कि इस वजह से छत्तीसगढ़ को, की पुलिस को वहाँ पर लीडरशिप इन क्राइम प्रिवेंशन की कैटेगरी में अमेरिका का एक प्रतिष्ठित पुरस्कार दिया जा रहा है, एक अवार्ड दिया जा रहा है, जिसका नाम है आईएसीपी 2022 अवार्ड। अब श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड को, श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड को एडीबी द्वारा, एडीबी विकास बैंक ने 100 मिलियन डॉलर का दीर्घकालीन वित्त पोषण दिया है। भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर 27 दिसंबर को बहु खेल आयोजनों के एक भाग के रूप में ई स्पोर्ट्स को मान्यता दे दी, यानी ई स्पोर्ट्स को भी स्टार्ट किया गया है 27 दिसंबर के बहु खेल आयोजनों के द्वारा। और ये जो हमारी राष्ट्रपति जी हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उनकी सहायता से, उनके विशेष प्रयासों के माध्यम से ही हो पाया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या किया कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया है, वर्चुअली उद्घाटन किया है और ये कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल राज्य में है। एसबीआई, आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस बैंक ने घोषणा करी है कि वो मार्च 2023 से रुपए पर आधारित, रुपए आधारित क्रेडिट कार्ड और यूपीआई प्लेटफॉर्म लॉन्च कर देंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक राज्य के बेंगलुरु शहर में सहकारी लाभार्थी सम्मेलन को संबोधित किया। किसने? देखो पहले भी हम बात कर चुके हैं कि कर्नाटक जो है सहकारिता के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रहा है, तो यहीं पर इन्होंने एक सम, एक सम्मेलन को संबोधित किया जिसका नाम था सहकारी लाभार्थी। भोपाल में आयोजित, भोपाल में, भोपाल किसकी राजधानी है? मध्य प्रदेश की राजधानी है। तो भोपाल में आयोजित छठवीं एलिट महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का उद्घाटन किया गया था, स्टार्ट किया गया था और उसमें जो जीती हैं, भारत की बेटी जो जीती है उसका नाम है निकहत जरीन और इसने क्या जीता? इसने स्वर्ण पदक इन्होंने जीता। तमिलनाडु राज्य की शहरी सेवाओं में सुधार के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 125 मिलियन डॉलर के ऋण के लिए समझौता करा है। किसने? तमिलनाडु की के तमिलनाडु राज्य ने अपने शहरी सेवाओं में सुधार के लिए एडीबी से, Asian development bank. Cyclist Swati Singh कौन है? साइकिलिस्ट है स्वाति सिंह है और उन्हें 2022 का एकलव्य पुरस्कार दिया जा रहा है। देखो जो एकलव्य पुरस्कार है वो उड़ीसा राज्य के द्वारा दिया जाता है और एक राष्ट्रीय स्तर का ये पुरस्कार है और ये तब दिया जाता है किसी खिलाड़ी को जब वो दो साल तक लगातार उसी फील्ड में अच्छा प्रदर्शन कर रहे होते हैं देश और विदेश में। उत्तर कोरिया द्वारा, उत्तर कोरिया ने अभी बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ी है, ठीक है, अपने समुद्र तट पर और उसकी संख्या कितनी है? तीन। छत्तीसगढ़ राज्य ने अपने कर्मचारियों के लिए नई और पुरानी पेंशन योजना को एक विकल्प के रूप में चूज करने का ऑप्शन दिया है। मतलब कि वो कह रहे हैं कि जो राज्य के कर्मचारी हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, वो या तो नई पेंशन योजना ले सकते हैं या तो पुरानी पेंशन योजना ले सकते हैं। एक जनवरी को वैश्विक एकता और सद्भाव भाईचारे को बढ़ावा देने के लिए विश्व पारिवारिक दिवस मनाया जाता है। कब? विश्व पारिवारिक दिवस कब मनाया जाता है? पहले तो ये क्वेश्चन आया तो एक जनवरी को मनाया जाता है और इसका इसका जो उद्देश्य है वो क्या है? उद्देश्य है वैश्विक एकता और सद्भाव भाईचारे को बढ़ावा देना। और इसकी जो थीम थी, इस बार की जो इसकी थीम है वो क्या है? परिवार और नई प्रौद्योगिकियां, ये इसकी थीम थी इस बार की।
रूस रूस ने कुछ देशों पर तेल की आपूर्ति पर रोक लगा दी है। वो कौन से देश थे? वो वो देश थे जो प्राइस कैप का प्रयोग कर रहे थे, है ना? और मैं आपको बता दूँ कि रूस सऊदी अरब का पहला स्थान है तेल निर्यातक में और रूस का दूसरा स्थान है तेल निर्यातक देशों में। कैथोलिक धर्मगुरु पोप बेनेडिक्ट का पंचानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। पंचानवे के, पंचानवे वर्ष के थे ये और इनका अभी ही निधन हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राष्ट्रीय गंगा परिषद की बैठक की अध्यक्षता की गई और ये नमामि गंगे जो पहल चल रही है, इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए, इसको और मजबूत करने के लिए, उन तरीकों पर चर्चा करने के लिए ये कॉन्फ्रेंस की गई थी। देखो, तेलंगाना राज्य में हमें क्या दिखाई दे रहा है कि तेलंगाना राज्य में जो नीम के पेड़ हैं, उनके पत्तियों में एक रोग पाया जा रहा है जिसको डायबिक रोग कहा गया है। और इस रोग से क्या होता है, इस रोग से जो नीम के पौधे होते हैं उनकी ग्रोथ नहीं होती, है ना, वो ग्रोथ वहीं पर रुक जाती है। तो इस तरीके का रोग हमें तेलंगाना राज्य में देखने को मिला है। वरिष्ठ आईपीएस श्री अंजनी कुमार जी द्वारा तेलंगाना पुलिस महानिदेशक डीजीपी के रूप में पदभार ग्रहण किया गया है। किसके द्वारा? श्री अंजनी कुमार जी के द्वारा। कहाँ का डीजीपी नियुक्त हुए हैं ये? तेलंगाना पुलिस के लिए, यानी तेलंगाना राज्य में। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इसका सेकंड पार्ट मैं जल्दी ही लेकर आऊँगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए अगर आपके कुछ क्वेश्चन हो तो। इस नेक्स्ट वीडियो इससे और अच्छी बनाने की कोशिश की जाएगी, इसमें और सारा मटेरियल इंक्लूड करने की, की, की कोशिश की जाएगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.